गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। और दोस्तों आज भी आपका एग्जाम था बीएमसी का, ठीक है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जो भी बच्चे थे उनका आज एग्जाम था, ठीक है। 8 सितंबर 2021 आज वेडनेसडे है और आज आपका एग्जाम था दोस्तों बीएमसी का। तो आई होप बहुत अच्छा आपका एग्जाम गया होगा। और दोस्तों मैं लेकर के आया हूँ इस एग्ज़ाम की आपकी आंसर की, ठीक है। तो चलिए देख लीजिएगा आपने कितने क्वेश्चन राइट और कितने इनकरेक्ट किए हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो पसंद आता है तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।
तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन दिया गया था, निम्नलिखित में से कौन स्नेहक का सबसे महत्वपूर्ण गुण है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन था दोस्तों आपका ऑप्शन सी विस्कोसिटी, ठीक है। ऑप्शन दोस्तों जो है आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, खुला निकाय वह होता है दोस्तों जिसमें ऊष्मा और द्रव्यमान दोनों ट्रांसफर हो पाए, ठीक है। तो दोस्तों इसका आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, द्रव्यमान और ऊर्जा, ठीक है, दोनों ही हमारे खुले निकाय में ट्रांसफर हो जाते हैं एयर में। दोस्तों ऑप्शन क्वेश्चन तीसरा देखिए, निम्नलिखित में से किस ऊर्जा के सभी स्रोतों में सबसे अधिक क्षमता है? तो दोस्तों देखिएगा ऑप्शन आपका डी यानी कि सोलर एनर्जी, ठीक है। आपका दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिएगा, दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है? दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर है, एक सनक कुंजी केवल स्पेस के वी में फिट होती है। तो दोस्तों आपका देखिएगा इसमें ऑप्शन दोस्तों डी सही हो जाएगा, हब और स्लीव दोनों में, ठीक है, इसमें आपकी कुंजी फिट होती है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है, एक दीवार के आधार के नीचे दिया गया फैलाव स्पेस के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों ये जाया जाता है दोस्तों फुटिंग, ठीक है, फुटिंग दोस्तों ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ऑप्शन छः देखिए, यदि किसी संरचना की नींव में दो या दो से अधिक स्वतंत्र इकाइयों में विभाजित किया जाता है, तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का दोस्तों जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी स्लीव जॉइंट, ठीक है। क्या दोस्तों स्लीव जॉइंट हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन मैंने पढ़ नहीं पाया लेकिन आप क्वेश्चन देख सकते हैं एक बार फिर से, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। अब दोस्तों देखिएगा अगला क्वेश्चन, ईंधन की इकाई मात्रा के पूर्ण दहन से मुक्त होने वाली ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं दोस्तों? कैलोरी मान। तो आपका सातवें का ऑप्शन दोस्तों बी सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन नंबर सेवन का। क्वेश्चन एट देखिएगा, भाप बिजली संयंत्रों में किस ईंधन का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? दोस्तों कोयले का, यानी का दोस्तों इसका कोयला का ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन एट का। दोस्तों अब देखिएगा अगला क्वेश्चन, दोस्तों क्वेश्चन आपका नाइन दिया गया है, क्या दिया गया देखिएगा, क्वेश्चन नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सी ईंट को प्राथमिकता नहीं दी जाती, ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन, तो इसका दोस्तों आपका ऑप्शन ए क्लैंप बर्न, ठीक है, क्लैंप बर्न, दोस्तों इसका आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों देखिए क्वेश्चन टेन, आंतरिक दहन में स्नेहक स्पेस के संपर्क में आता है। तो दोस्तों आंतरिक दहन में किसमें, हाई टेम्परे सॉरी हाई प्रेशर में, ठीक है, किसमें दोस्तों, हाई प्रेशर में, तो आपका ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों देखिएगा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है ऊष्मागतिकी का जीरो नियम संबंधित है। तो दोस्तों किससे, टेम्परेचर से, ठीक है, आपका इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा ग्यारहवें का। दोस्तों आगे देखिएगा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है दोस्तों, हेलिकल गियर जो होता है स्पर गियर की तुलना में, ठीक है, हेलिकल गियर की तुलना में क्या रहता है दोस्तों, इसका आपका दोस्तों ऑप्शन बी रहेगा सही, रन मोर स्मूथली, ठीक है, लिफ्ट वगैरह में इसका दोस्तों यूज किया जाता है जो कि बहुत ही स्मूथली चलता है, ठीक है, इस गियर का उपयोग हम कहाँ करते हैं, लिफ्ट वगैरह में। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, किस गैस की उपस्थिति में ईंधन को ऊष्मा के रूप में ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए जलाया जाता है, तो ऑक्सीजन, ठीक है, खुले वातावरण में अगर हम कोई ईंधन जलाते हैं तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है, तो ऑप्शन दोस्तों ये इसका आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगला देखिएगा question number fourteen, question number दोस्तों फोर्टीन दिया गया है, पवन ऊर्जा किस प्रकार की ऊर्जा है, ठीक है, पवन ऊर्जा किस प्रकार की ऊर्जा है, ये आपका दोस्तों अगला क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसमें आपका सही ऑप्शन कौन सा होगा, चलिए देखिएगा दोस्तों, इसमें आपका सही ऑप्शन हो जाएगा कौन सा ऑप्शन दोस्तों, आपका दोस्तों दूसरा ऑप्शन रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है, यानी कि अक्षय ऊर्जा, ठीक है, इसका दोस्तों आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है, हालांकि पिछले वीडियो में काफ़ी कमेंट आए हुए थे। दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कंक्रीट की उम्र के साथ कंक्रीट की ताकत कैसे भिन्न होती है, तो इसका दोस्तों आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्या दोस्तों इंक्रीजेस यानी बढ़ जाती है, ठीक है, क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। दोस्तों अगला देखिएगा, अगला दोस्तों क्वेश्चन क्या है, ये दोस्तों आपका क्वेश्चन पंद्रह था, अब देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह है, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह दिया गया है, टू स्ट्रोक इंजन में किस प्रकार की स्नेहक निकाय का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आपका सोलहवां क्वेश्चन का दोस्तों ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, मिस्ट लुब्रिकेंट सिस्टम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए, ठीक है, इसका आपका करेक्ट हो जाएगा, धुंध स्नेह निकाय, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन सोलह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्नलिखित में से कौन कोटर जोड़ का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों कोटर जोड़ का हिस्सा कौन नहीं है, देखिएगा ऑप्शन आपके क्या दिए गए हैं, इसमें दोस्तों आपका कॉलर ऑप्शन सी आपका दोस्तों करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों देखिएगा question number eighteen, question number दोस्तों एटीन में किया दिया गया एक खुला निकाय में अधिकतम कार्य के लिए प्रक्रिया पूरी तरह से होनी चाहिए। तो दोस्तों क्या रिवर्सिबल यानी प्रतिवर्ती, ठीक है, आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एटीन का, ठीक है दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों question number nineteen, question number दोस्तों नाइनटीन आपका क्या दिया गया है, चलिए देखिएगा, ये दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों नाइनटीन है आपका, जली हुई ईंटों को भी कहा जाता है, ठीक है, क्या हुआ, जली हुई ईंटों को कहा जाता है दोस्तों कच्चा ब्रिक्स यानी कच्ची ईंटें, ठीक है, ऑप्शन आपका उन्नीस का ये सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आपका क्वेश्चन का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन बी से निम्नलिखित में से कौन बीरिंग के कार हैं, ठीक है, बीरिंग के कार हैं, तो ऑप्शन दोस्तों सी
ऑप्शन सी इसका आपका सही हो जाएगा। जो सारे कार हैं वो आपके क्या है, बी रंग के ही कार हैं। तो जो आपका दोस्तों कौन सा ऑप्शन सी है, एल ऑफ द लिस्टेड, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। तो क्वेश्चन नंबर दोस्तों ट्वेंटी वन देखिएगा क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दोस्तों ट्वेंटी वन है, इंटरसेप्टिंग शाफ्ट में पावर ट्रांसमिशन के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इसका आपका दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन दोस्तों D bevel gear. Bevel gear का उपयोग हम लोग इसमें करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ट्वेंटी वन का दोस्तों क्या डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अगले देखिएगा ट्वेंटी टू, ठीक है दोस्तों ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू में कहा है भारी कटिंग के लिए प्रभावी स्नेहक है, ठीक है। किस स्नेहक का उपयोग हम भारी कटिंग के लिए करते हैं, तो दोस्तों option B cutting oil, cutting oil का ही हम लोग क्या करते हैं, भारी कटिंग के लिए उपयोग करते हैं। तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस का आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन तेईस दिया गया, दिए गए विकल्पों में किस गैस का ऊष्मीय मान सबसे अधिक है, ठीक है। तो हीलियम है, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। तो दोस्तों हाइड्रोजन का आपका सबसे ज़्यादा ऊष्मीय मान रहता है, ठीक है, इन सभी में से, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन 24, एसआई इकाइयों में ऊर्जा की इकाई है, तो क्या होती है दोस्तों, जूल। क्या होती है दोस्तों, जूल। तो इसका आपका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, जूल, ठीक है। इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जूल, ठीक है। तो दोस्तों लगा लीजिएगा, इस क्वेश्चन का एसआई यूनिट पूछा गया था आपसे एनर्जी का, ठीक है। तो 24 का आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, जूल हो जाएगा। दोस्तों अब देखेंगे हम लोग 25 क्वेश्चन, 25 का दोस्तों कौन सा क्वेश्चन राइट होगा, तो चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 25 में कहा गया सीमेंट की मात्रा जितनी अधिक होगी, ठीक है, सीमेंट की मात्रा जितनी अधिक होगी हमारी कंक्रीट में, तो कंक्रीट क्या रहेगा, उतना अधिक क्या रहेगा, हायर स्ट्रेंथ का रहेगा, यानी उच्च शक्ति वाला सीमेंट रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 25 का हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूँ कि जो मैंने दोस्तों इसके पहले आपको एक वीडियो प्रोवाइड कराया हुआ था बी एम डबल ई का, ठीक है, उसमें मैंने दोस्तों आपको जो क्वेश्चन बताए हुए थे उसमें से कुछ हमारे सब्सक्राइबर थे जिन्होंने कमेंट किया हुआ था कि कुछ क्वेश्चन रॉन्ग हैं। तो दोस्तों उसमें से एक क्वेश्चन रॉन्ग था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19, जिसका मैंने दोस्तों आपका ऑप्शन बताया हुआ था 80%, ठीक है। तो दोस्तों उसका ऑप्शन आपका 50% सही था, हालांकि ऑप्शन आपका बी सही था। तो जिन्होंने बताया हुआ था दोस्तों उनका नाम है तुषार, ठीक है। तो इनको बहुत बहुत थैंक यू हमारा कि इन्होंने जो है हमारी गलती को पकड़ा हुआ, ठीक है, और हम सॉरी कहते हैं इनसे कि वो हमसे गलत हो गया, ठीक है। और दोस्तों हमारे नेक्स्ट जो थे सब्सक्राइबर श्रेष्ठ, ठीक है, उनका नाम है श्रेष्ठ। तो दोस्तों इन्होंने भी कहा हुआ था कि तीसरा जो क्वेश्चन है, ठीक है, वो भी आपने रॉन्ग बताया हुआ है। तो दोस्तों वो तीसरा क्वेश्चन राइट था। और तीसरा क्वेश्चन दोस्तों था क्या, पहले ये सुन लीजिएगा। दोस्तों तीसरे क्वेश्चन में कहा गया था कि जो आपका सूरज है, ठीक है, नहीं क्वेश्चन दोस्तों ऐसा था कि आपका जो ऑप्शन दिए गए थे उसमें पूछा गया था कि इसमें से कौन ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है, तो उसमें दोस्तों आपका सूरज सही था। अब सूरज क्यों सही है, तो दोस्तों गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत वे स्रोत होते हैं जिनका उपयोग दोस्तों हमने हाल ही में शुरू किया है और उनके ख़त्म होने की, ठीक है, यानी उनके विलुप्त होने की संभावना जल्द नहीं रहती, यानी कि अभी वो बहुत लंबे टाइम तक चलेंगे, ठीक है। तो इसलिए आपका सूरज सही होगा, ना कि लकड़ी। वो बोल रहे थे लकड़ी सही होगा, तो लकड़ी सही नहीं होगा, क्योंकि लकड़ी का उपयोग हम बहुत लंबे टाइम से करते चले आ रहे हैं और उनके विलुप्त होने की संभावना बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आपका ऑप्शन सूरज सही हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों नेक्स्ट हमारे सब्सक्राइबर थे जिनका नाम है दोस्तों शेखर वासपाल, तो इन्होंने कहा था कि जो वेलोसिटी रेशियो आपसे पूछा गया था एक क्वेश्चन में, तो उसमें हेलिकल गियर का अधिकतम होगा या वॉर्म गियर का, तो दोस्तों उसमें आपका वॉर्म गियर का ही अलग, वॉर्म गियर का ही अधिकतम होगा, ना कि हेलिकल गियर का, ठीक है। तो हालांकि उन्हें तो समझ में आ गया था, लेकिन जो हमारे दोस्तों श्रेष्ठ थे ये बार बार बोल रहे थे कि नहीं सूरज नहीं होगा, मेरी मैम ने बताया हुआ है कि लकड़ी होगा, तो वहाँ दोस्तों सन होगा, ठीक है, यानी सूरज होगा। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, और अगर आप अच्छे से डाउट क्लियर करना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़िएगा, ठीक है। तो thank you and thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।